जैसा कि आप लोगों को पता है कि आधार कार्ड में जो अपडेट है अभी बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, तो आधार कार्ड में अपडेट में ज़्यादातर मोबाइल नंबर, नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, यही सब कुछ अपडेट होता है, फिंगरप्रिंट अपडेट होता है। तो ये सब अपडेट करने के लिए आपको एक आईडी की ज़रूरत पड़ती है, जिस आईडी से ये सभी काम कर सकते हैं, जैसे कि फोटो अपडेट कर सकते हैं, फिंगरप्रिंट अपडेट कर सकते हैं, आईडी स्कैन अपडेट कर सकते हैं, जेंडर अपडेट कर सकते हैं, मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं, नाम अपडेट कर सकते हैं, एड्रेस अपडेट कर सकते हैं और जितने भी अपडेट का काम होता है वो सब कुछ अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। और आईडी जो है उसके लिए कोई भी चार्ज देने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल फ्री में आपको यहाँ पे आईडी मिल जाता है और यहाँ पे आपको अब एग्जाम देने की भी जरूरत नहीं है। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि अगर आपको आधार कार्ड अपडेट की आईडी चाहिए तो कैसे आप अप्लाई करेंगे और कौन-कौन सी आईडी होती है जो आपको लेना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप आ जाएंगे सबसे पहले CSC ID पर। अगर आपके पास CSC ID है तब आप कैसे लेंगे, अगर आपके पास CSC ID नहीं है तब आप कैसे अप्लाई करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे आएंगे, अगर आपका सीएससी सेंटर है, CSC ID है तो आपको यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे सर्च करना है यूसीएल, ठीक है। यूसीएल आपको पता होगा कि यूसीएल से भी आधार कार्ड में अपडेट होता है। आधार कार्ड डेमोग्राफी अपडेट, जहां पे नाम, date of birth, address, mobile number, ये सब कुछ आप अपडेट कर सकते हैं। बायोमेट्री अपडेट का जो होता है उसमें आप यहाँ पे फिंगरप्रिंट आईडी स्कैन अपडेट कर सकते हैं, लेकिन इसमें आप नहीं कर सकते, इसमें डेमोग्राफी अपडेट का ही ऑप्शन आपको मिलता है, ठीक है। यहाँ पे जब दोस्तों आप आएंगे तो यहाँ पे क्लाइंट ऑपरेटर आईडी आपके पास चाहिए, जो आपका कस्टमर का मोबाइल नंबर होगा वो मोबाइल नंबर आप डालेंगे। यहाँ पे आई मतलब I have agree करेंगे और उसके बाद वैलेट पिन डाल के पचास रुपये आपका चार्ज लगता है। तो यहाँ पे कुछ कमीशन भी आपको मिल जाता है, ठीक है। दोस्तों अब आपको यहाँ पे CSC ID जिन लोगों के पास नहीं है वो काम कैसे करेंगे, तो आप CSC ID से भी आधार सेवा केंद्र कैसे लेना है ये भी आपको हम बताएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जिनके पास आधार CSC ID नहीं है वो देख सकते हैं कि उनके पास यहाँ पे जैसे कि ये देखिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे सीएससी ई गवर्नमेंट है ना, वैसे ही रजिस्टर्ड है, ठीक है। वैसे ही बैंक से आपको आईडी मिल जाती है, बैंक से भी आधार सेवा केंद्र बैंक में भी होता है, आधार कार्ड अपडेट होता है तो आपको पता होगा आधार कार्ड नया भी बैंक में बनता है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे बाय एनरोलमेंट एजेंसी है, जो एजेंसी आप देख सकते हैं कि प्राइवेट बहुत सारी एजेंसी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पे हम सर्च पे फिर से क्लिक करते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि Karvi data management, Swati smart tech high limited, ठीक है, Tara software limited, Eagly software limited, MD demography update, यहाँ पे इंडिया कंप्यूटर टेक्नो, उसके बाद वादाग्य सिस्टम लिमिटेड, उसके बाद आलाकीत, बहुत सारी कंपनी यहाँ पे आप देख सकते हैं। लगभग यहाँ पे 100 से 200 कंपनी ऐसी है जो आधार सेवा केंद्र प्रोवाइड करवाती है, जहाँ पे आप नया आधार कार्ड भी बना सकते हैं और आधार कार्ड में अपडेट का भी काम कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे भी आपको एक ऑप्शन और भी मिल जाता है, जैसे कि आधार स्पेशल सर्विस, ठीक है। आधार स्पेशल सर्विस में क्या-क्या चार्ज लगता है, आधार स्पेशल सर्विस का बेसिकली काम क्या होता है वो भी आपको बताएंगे। यहाँ पे नया आधार कार्ड बना सकते हैं जो बिल्कुल फ्री में बनता है, ठीक है। उसके बाद बायोमेट्रिक अपडेट जो होता है वो सौ रुपये में होता है, डेमोग्राफी अपडेट जो होता है वो पचास रुपये में होता है और बायोमेट्रिक अपडेट जो होता है वो भी आपको सौ रुपये में होता है, ठीक है। यहाँ पे आपको आधार स्पेशल सर्विस जो यहाँ पे देख रहे हैं इसमें आधार कैंप लगता है, ठीक है। कैंप, कैंप का आपको पता होगा कि कहीं कहीं कैंप देखते होंगे कि आधार कैंप लगा हुआ है, वहां पे आप आधार अपडेट करवा सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि वहां पे उतने लोग ही जा सकते हैं, और भी ज्यादा लोग जा सकते हैं, ठीक है। उसके हिसाब से आपको चार्ज देना पड़ता है। जैसे कि किसी भी दुकान के सामने कैंप लगता है, चाहे कोई स्कूल में कैंप लगता है, चाहे कोई हॉस्पिटल में कैंप लगता है, तो ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन है जहां पे आप कैंप लगवा सकते हैं, ठीक है। आप खुद से भी लगवा सकते हैं। तो यहाँ पे कैंप रिक्वायरमेंट का है जहाँ पे बिजली बिल, बिजली होना चाहिए और स्पेस जगह होना चाहिए। उसके बाद टेबल एंड चेयर होना चाहिए कस्टमर को बैठने के लिए और जो स्टाफ आते हैं उनको बैठने के लिए। उसके बाद व्हाइट बैकग्राउंड फोटोग्राफ होना चाहिए और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, जो भी कस्टमर आएंगे वो कस्टमर का ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होना चाहिए। आपको यहाँ पे अपना पिन नंबर डालना है और आप एलिजिबल, एलिजिबल है या नहीं ये आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। जैसे कि हम यहाँ पे एलिजिबल है कि नहीं, चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे दे रहा है कि service available for entered pin code, ठीक है। मतलब आपके पिन कोड पर ये सर्विस अवेलेबल है। जहां पे आधार कैंप पे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहां पे दोस्तों देखेंगे स्कूल, हॉस्पिटल, कॉलेज, रावा, पब्लिक और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। मतलब इन सभी जगह पे आप आधार कैंप लगवा सकते हैं। आपको अपना मोबाइल नंबर देना है, कैप्चा देना है, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है और आगे का मैंने बहुत सारी वीडियो में बताया है कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, ठीक है। अब दोस्तों बहुत सारे हमारे भाई ये क्वेश्चन करेंगे कि हमें आधार सेवा केंद्र तो मैंने बताया कि बहुत सारी कंपनी से भी ले सकते हैं या आधार सेवा केंद्र आप डायरेक्ट यहां से भी ले सकते हैं, ठीक है। तो आधार स्पेशल सर्विस कैंप लगाने के लिए आपको कोई चार्ज नहीं लगता है, ठीक है। उसके लिए जो कस्टमर का, जैसे कि आपने 20 से कम कस्टमर का आप आधार कार्ड में अपडेट या आधार कार्ड नया बनाने का 20 से कम आपको नहीं देना होगा, 20 से ज्यादा ही ट्रांजेक्शन होना चाहिए, ठीक है। मतलब 20 से ज्यादा ट्रांजेक्शन होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि 20 लोगों को Aadhar CARD UPDATE करवाना है, बनवाना है, तो वो 20 से कम नहीं होना चाहिए क्योंकि बल्क में बनता है, क्योंकि आधार कैंप ही लग रहा है, ठीक है। तो उसमें आपको कोई भी आपको सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन अगर आप किसी कंपनी से आधार सेवा केंद्र लेते हैं, ठीक है, या CSC se Aadhar सेवा केंद्र लेते हैं, तो आपके पास एक आधार की सर्टिफिकेट होनी चाहिए, ठीक है। आधार की सर्टिफिकेट आपको कैसे मिलेगी, तो दोस्तों देखिए यहाँ पे हम सर्च करेंगे Aadhaar double A D H A R, ठीक है, आधार यहाँ पे लिखेंगे और यहाँ पे हमें लिखना है एग्जाम, ठीक है, ई एक्स ए एम आप लिखेंगे आधार एग्जाम। तो यहाँ पे दोस्तों देखेंगे कि यहाँ पे फर्स्ट में ही welcome to login page UID exam by NSEIT, मतलब एनएसईआईटी जो है वो आधार का एग्जाम लेता है, ठीक है, टेस्टिंग और ट्रेनिंग की सर्टिफिकेट देती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इनके वेबसाइट पे, ऑफिशियल वेबसाइट पे हम आ जाएंगे। यहाँ पे जब दोस्तों आप आएंगे ना तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट क्या मिलता है। तो यहाँ पे हम क्लिक करके सिंपल सर्टिफिकेट आपको दिखा देते हैं कि सर्टिफिकेट होता कैसे है, आधार की सर्टिफिकेट, ठीक है। यहाँ पे जब दोस्तों आप आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सर्टिफिकेट बाय, तो आपका यहाँ पे नाम रहेगा और उसके बाद लिखा रहेगा कि हैव सक्सेसफुली पासेड द, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि सर्टिफिकेट नंबर आपका रहेगा आपका, उसके बाद क्वालिफिकेशन आपका क्या है, आपने इंग्लिश या हिंदी में एग्जाम दिया है, ये सब कुछ आपको रहता है। तो यही आधार की सर्टिफिकेट होती है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि welcome to Aadhaar testing and training certificate, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जब हम आते हैं, ठीक है, यहाँ पे जब दोस्तों हम आते हैं तो यहाँ पे होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको यूजर ID पासवर्ड मांगा जाता है। तो सबसे पहले आपको ID क्रिएट करना है, ठीक है। क्रिएट करने पर जाएंगे तो यहाँ पे एक्सएमएल फाइल आपसे मांगा जाता है। तो आधार एक्सएमएल फाइल आप डायरेक्ट यहाँ पे सर्च करेंगे, ठीक है, Aadhaar, Aadhaar double A D H A R, Aadhaar X M L file download, ठीक है, फाइल यहाँ पे लिखेंगे फाइल डाउनलोड, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे ही आप लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं कि how to generate offline Aadhaar XML file. तो आपको ऑफलाइन नहीं, यहाँ पे आपको मतलब ऑनलाइन ही डाउनलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि आधार एक्सएमएल पेपरलेस यहाँ पे दे रहा है कि ई के वाई सी के माध्यम से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे मिल जाता है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन पेज जो है, ये रजिस्ट्रेशन करने की जो प्रोसेस है ये आपको है how to apply पे क्लिक करके और यहाँ पे हिंदी वाले ऑप्शन देख लेना है, जहाँ पे आपको अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस बताया गया है कि कैसे आपको अप्लाई करनी है, ठीक है। तो ये सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। अगर वही आप CSC से आधार सेवा केंद्र लेते हैं तो आपको एक और भी सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ेगी, वो होता है आईआईबीएफ की सर्टिफिकेट, ठीक है। आईआईबीएफ की सर्टिफिकेट आपको कैसे मिलेगी, तो डायरेक्ट आप सर्च करेंगे आईआईबीएफ और यहाँ पे जैसे ही आईआईबीएफ सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होता कैसे है। तो यहाँ पे सब कुछ जानकारी दिया गया है ऑनलाइन एप्लीकेशन अप्लाई करने का, ठीक है। यहाँ पे क्लिक here to apply पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे how to apply का यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, कैसे आपको अप्लाई करना है सब कुछ आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस यहाँ पे आपको दिया गया है, ठीक है। फिलहाल में अभी अप्लाई हो रहा है या नहीं तो यहाँ पे हमें क्लिक करना है बीसी एंड बीएफ सर्टिफिकेट में और यहाँ पे आपको अप्लाई नॉन मेंबर पे क्लिक करना है, ठीक है। अभी दोस्तों देखिए अप्लाई नहीं हो रहा है, ठीक है, क्योंकि training ID and registration number आपसे पूछा जा रहा है, तो ये सब आपसे पूछा जाएगा। लेकिन अगर जैसे ही अप्लाई होगा तो आप डायरेक्ट यहाँ पे बीसीबीएफ सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे, नॉन मेंबर पे क्लिक करके आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस यहाँ पे दिया गया है, जिस प्रोसेस के माध्यम से अगर आप चाहे तो CSC ID से भी आधार सेवा केंद्र ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि नहीं मैं खुद से मतलब लूँ डायरेक्ट किसी कंपनी से, तो बहुत सारी कंपनी आधार सेवा केंद्र प्रोवाइड करवाती है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमें आधार कैंप लगवाना है, तो मैंने सब कुछ जानकारी यहाँ पे ही आपको दे दिया है कि कैसे आपको आधार स-, स-, मतलब जो कैंप है वो कैसे आप लगा सकते हैं, और उसकी पूरी प्रोसेस यहाँ पे मैंने बता दिया है, ठीक है। तो अप्लाई करने का भी प्रोसेस बता दिया है और कैंप कैसे लगाना है और CSC se Aadhar सेवा केंद्र कैसे खोलेंगे, पूरी जानकारी यहाँ पे दिया हुआ। आपकी कोई भी क्वेश्चन है आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं।